ADR India की रिपोर्ट के मुताबिक गुजरात में पहले चरण में चुनाव लड़ रहे 78 उम्मीद्वारों के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले चल रहे हैं। इनमें BJP के करीब 11 फीसदी और कॉंग्रस के 23 फीसदी उम्मीद्वार शामिल हैं। गुजरात में पहले चरण का चुनाव लड़हे 923 में से 137 उम्मीद्वारों के खिलाफ आपराधिक मामले चल रहे हैं। गंभीर आपराधिक मामले चल रहे हैं। 28 में से 4 के खिलाफ, आपके 19 में 2 और 416 निर्दलिय उम्मीद्वारों में से 34 के खिलाफ आपराधिक मामले चल रहे हैं। इसके अलावा, पहले चरण के 89 में 21 विधान सभा चेत्र ऐसे हैं, जहां चुनाव लड़हे कम से कम 3 उम्मीद्वारों के खिलाफ आपराधिक मामले चल रहे हैं। इन इलागों को रेड अलर्ट कॉंसिट्विंसी कहा गया है।